हेलो मेरी प्यारी जनता, तो स्वागत करता हूं आप सभी का मैं 2D animation course by mobile class twelfth के अंदर। सो गाइस ये Class 12 है और इससे पहले हम 11 क्लास से कंप्लीट कर चुके हैं। तो अब तक का इस कोर्स का सफर आपका कैसा रहा, नीचे फीडबैक फॉर्म दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, तो उस फीडबैक फॉर्म को फिल करके मुझे बताइएगा आपको कैसा लगा। और साथ में अगर आप थ्री डी animation भी चाहते हो मोबाइल के जरिए, वो कोर्स भी मैं आपके लिए लेकर आऊँ, तो इस पर कम से कम मुझे पूरी सीरीज पर एक लाख व्यू चाहिए। मुझे पता है नंबर बहुत ज़्यादा नहीं है, आप आसानी से ये कवर अप करवा दोगे। ओके, तो गाइज आगे बढ़ते हैं। और तो अब क्या करेंगे, मैं ट्विन क्राफ्ट ऐप को मैंने ओपन कर रखा है और अब इन दोनों कार्टून को बातें करवाते हैं और आगे के ऑप्शंस के ऊपर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। तो कुछ डायलॉग मुझे याद नहीं, मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ, फिर से बता देता हूँ आपको। तो ये जो माइक आपको दिख रहा है लड़के के पास में, ये लड़के की वॉइस को रिकॉर्ड करता है और जो लड़की के पास में दिख रहा है वो लड़की की वॉइस को रिकॉर्ड करता है, ठीक है। तो सिंपल सा मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ पर बोलता हूँ रिकॉर्डिंग का बटन स्टार्ट कर दिया मैंने, और रिकॉर्डिंग को मैं जैसे ही बंद करता हूँ तो यहाँ पर मैं वापस इस वॉइस को डिलीट कर देता हूँ। तो यहाँ पर ये जैसे रिकॉर्डिंग पर बटन पर क्लिक करोगे बोलना ऑटोमेटिक शुरू कर देगा। यहाँ पर आपको वो करने की जरूरत नहीं है, अलग से जो है एक्शन देने की जरूरत नहीं पड़ती। अच्छी बात मुझे यही लगती है इस ऐप की, ओके। लेकिन इसमें बहुत सारे डिसएडवांटेजेस भी है, है ना। इसमें अपन करेक्टर को चला नहीं सकते और जो है दौड़ा नहीं सकते, इसके पैर चलते हुए नहीं दिखा सकते, स्टेबल सीन्स ही ज़्यादा सूट होते हैं इसके अंदर, ओके। मतलब एनिमेट तो करवा सकते हैं लेकिन चला नहीं सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, वॉइस पर, और इसको पूछते हैं हम, अरे क्या नाम है तुम्हारा, मैंने आज पहली बार देखा तुम्हें, दूर से देख रहा था, अकेले बैठे थे तो सोचा पूछ लूँ, ओके। और इसको सुन सकते हो आप,
अरे क्या नाम है तुम्हारा? मैंने आज पहली बार देखा तुम्हें, दूर से देख रहा था, अकेले बैठे थे तो सोचा पूछ लूं।
तो ये कार्टून करेक्टर की आवाज़ में ऑटोमेटिक ही चेंज हो चुका है। सेटिंग्स पर क्लिक करके इसकी वॉइस को, पिच को और ज़्यादा चेंज करके अपन क्या कर सकते हैं, और अच्छा कर सकते हैं। पतली आवाज़ करनी है, थोड़ी सी पिच को कंट्रोल करते हैं, ठीक है।
अरे क्या नाम है तुम्हारा?
स्ट्रॉन्ग हो रहा है तो पिच को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं
मैंने आज पहली बार देखा तुम्हें, दूर से देख रहा था, अकेले बैठे थे तो सोचा पूछ लूं।
और पूरा देता हूँ,
अरे क्या नाम है तुम्हारा? मैंने आज पहली बार देखा तुम्हें, दूर से देख रहा था, अकेले बैठे थे तो सोचा पूछ लूं।
ठीक है। यंग वॉइस हो रही है। टेम्पो क्या होता है वो भी देख लेते हैं, फिर से सुनते हैं।
अरे क्या नाम है तुम्हारा? मैंने आज पहली बार देखा तुम्हें, दूर से देख रहा था, अकेले बैठे थे तो सोचा पूछ लूं।
मतलब ये आपकी वॉइस को स्लो एंड फास्ट करेगा, ठीक है। तो इसको मैं नॉर्मल रखना
अरे क्या नाम है तुम्हारा? मैंने आज पहली बार देखा तुम्हें, दूर से देख रहा था, अकेले बैठे थे तो सोच।
तो थोड़ा सा और कर देता हूँ,
अरे क्या नाम है तुम्हारा? मैंने आज पहली बार देखा तुम्हें, दूर से देख रहा था, अकेले बैठे थे तो सोचा पूछ लूं।
ठीक है। और सेव कर देते हैं इसको। और अब लड़की को बुलवाते हैं कुछ।
देखिए लड़की को बुलवा रहा हूँ, लड़के को बुलवा रहा हूँ, जो भी एक्शन होंगे इनमें फ्रेम वाइज फ्रेम होंगे, ठीक है। जैसे मैंने पहला फ्रेम थी जिसमें दोनों कुछ नहीं बोल रहे थे, सेकंड फ्रेम में लड़का बोलता है, ठीक है। नीचे नेक्स्ट फ्रेम पे क्लिक करके एक काम जो करवा रहे हो ना वो आप एक ही फ्रेम पर करवाना। अगर एक ही फ्रेम पर दो काम करवाओगे तो वो बहुत फास्ट होंगे और आपका सीन जो है अट्रैक्टिव नहीं बनेगा और अच्छा नहीं बनेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट फ्रेम पर क्लिक करके नेक्स्ट फ्रेम लेंगे, फिर नेक्स्ट फ्रेम में लड़की को बुलवाएंगे। नेक्स्ट फ्रेम पर क्लिक किया और नेक्स्ट फ्रेम हमने ले लिया, अब लड़की को बुलवाएंगे। ओ हाँ, वो मैं ना आ, दो दिन पहले ही शिफ्ट हुई हूँ तो, और रूम पर जो है मैं अकेले बोर हो रही थी और यहीं पास में यूनिवर्सिटी में पढ़ती हूँ, तो मुझे पता चला कि यहाँ पर पास में एक अच्छा सा बीच है, तो बस यहाँ पर आ गई टहलने के लिए और कुछ नहीं, ठीक है। इसको स्टॉप कर देते हैं और इसके बाद सुन लेते हैं।
ओ हाँ, वो मैं ना आ, दो दिन पहले ही शिफ्ट हुई हूँ तो और रूम पर जो है मैं अकेले बोर हो रही थी और यहीं पास में यूनिवर्सिटी में पढ़ती हूँ तो मुझे पता चला कि यहाँ पर पास में एक अच्छा सा बीच है तो बस यहाँ पर आ गई टहलने के लिए और कुछ नहीं।
मेरे को थोड़ा सा स्पीड की आवाज़ ज़्यादा लगी, टेम्पो को थोड़ा कम कर देते हैं,
ओ हाँ, वो मैं ना आ, दो दिन
थोड़ी सी ज़्यादा कम हो गई, तो क्या करते हैं इसको थोड़ा सा और कर देते हैं, ठीक है।
ओ हाँ, वो मैं ना आ, दो दिन पहले ही शिफ्ट हुई हूँ।
ठीक है, सेव पर क्लिक कर देते हैं। तो कुछ इस तरह का आपका सीन बना। देखो नेक्स्ट फ्रेम को ना लेकर मैं इसको प्ले करके दिखा देता हूँ,
अरे क्या नाम है तुम्हारा? मैंने आज पहली बार देखा तुम्हें, दूर से देख रहा था, अकेले बैठे थे तो सोचा पूछ लूँ।
ओ हाँ, वो मैं ना आ, दो दिन पहले ही शिफ्ट हुई हूँ तो और रूम पर जो है मैं अकेले बोर हो रही थी और यहीं पास में यूनिवर्सिटी में पढ़ती हूँ तो मुझे पता चला कि यहाँ पर पास में एक अच्छा सा बीच है तो बस यहाँ पर आ गई टहलने के लिए और कुछ नहीं।
ठीक है। बेसिक है, थोड़ा एडवांस में प्रैक्टिस करोगे तब जाओगे, ऐसे नहीं पहुंचोगे। इस पर प्रैक्टिस की काफ़ी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। इस एप्लीकेशन में बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे तब जाके काफ़ी अच्छे वीडियो बन पाएंगे, ठीक है। अब इसमें थोड़ा सा animation भी देख लेते हैं, ठीक है। अगर ये इसको प्रपोज करता है तो हम कुछ इस तरह से इसको बिठा सकते हैं, ठीक है। और ये चीज़ें भी हम अपन रिकॉर्ड कर सकते हैं, जैसे एक फ्रेम में ये रिकॉर्ड हो चुका है। चलिए इसको फिर से मैं आपको क्या दिखाता हूँ, इस फ्रेम से आगे प्ले करके दिखाता हूँ, ठीक है। मैं वापस प्ले करता हूँ, इसको आगे ले,
अरे अरे क्या नाम है तुम्हारा? मैंने आज पहली बार देखा तुम्हें, दूर से देख रहा था, अकेले बैठे थे तो सोचा पूछ लूँ।
ठीक है। एक काम करता हूँ, बाकी फ्रेम्स को मैं एक बार डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पर जैसे ही फ्रेम को सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करके इस पर जब भी रखोगे, डिलीट पर क्लिक करोगे तो डिलीट हो जाएगा। कुछ इस तरह से थोड़ा सा टाइम लेगा, हो सकता है आपका। और कुछ चीज़ें और है वो बता देता हूँ मैं आपको। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर animation की स्पी-, स्पीड स्लो और फास्ट होगी, मतलब इन दोनों के बीच में जो animation हो रहा है, जो भी काम हो रहे हैं, उनमें कितनी स्पीड लगेगी देखने में, झुकने में, वो आगे बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। कैसे होगा देखिए,
ओ हाँ, वो मैं ना आ, दो दिन पहले शिफ्ट हुई हूँ।
ठीक है, ये सेकंड फ्रेम में है, तो मैं क्या करता हूँ इसको थोड़ा सा फास्ट कर देता हूँ, ठीक है, थोड़ा क्या ज़्यादा ही फास्ट फास्ट कर दिया। तो ये किस तरह से चलता है देखिए, ये फ्रेम देखो कितनी जल्दी मूव हो रही है, इतनी देर में ये फ्रेम में रुक रहा था, अब ये रुक भी नहीं रहा, ठीक है। इस फ्रेम को उठा देते हैं, नेक्स्ट फ्रेम में चलते हैं, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करता हूँ,
ओ हाँ, वो मैं ना दो दिन पहले शिफ्ट हुई हूँ तो और रूम पर जो है मैं अकेले बोर हो रही थी और यहीं पास में यूनिवर्सिटी में पढ़ती हूँ तो मुझे पता चला कि यहाँ पर पास में एक अच्छा सा बीच है तो बस यहाँ पर आ गई टहलने के लिए और कुछ नहीं।
ठीक है। उसके बाद में क्या है, नेक्स्ट सीन में है, नेक्स्ट सीन है, थर्ड सीन है, तो थर्ड सीन में प्रपोज कर रहा है, तो इसको भी क्या करते हैं अपन प्रपोज करते हुए कुछ एनिमेट करवा लेते हैं, ठीक है। तो ये सब आप कैसे कर सकते हो वो देखते हैं। जैसे मैं इस पर क्लिक करके रखता हूँ, जैसे कि ये वाला, तो सबसे पहले इसके फेस के एक्सप्रेशंस को देख लेते हैं। एंग्री फेस है, लाफिंग फेस है, नॉर्मल फेस है, क्राई फेस है, थॉटफुल फेस है, फ़ोन है। देखिए यहाँ पर ये वाला है, फ़ोन भी आ गया, ब्रस्ट भी आ गया, और यहाँ पर शॉक्ड भी आ गया, स्लिप भी आ गया। तो अलग अलग फेस रिएक्शंस होते हैं। उसके बाद में क्लोथ्स का है, क्लोथ्स में आप जो है टी शर्ट वगैरह चेंज करवा सकते हो, कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से। हाँ, तो आप जो भी टी शर्ट जैसे सूट पहना दिया ना, उसके बाद में शूज अपन चेंज चेंज करेंगे। शूज़ में ये वाले शूज़ है, और शूज़ में अभी इसमें कुछ खास ऑप्शन है नहीं। पैंट पहना देते हैं दूसरी, कोट पैंट के हिसाब से मैंने पैंट भी पहना दी। शूज़ को मैंने हटाई दिया था तो शूज़ को पहना देते हैं, अच्छा नहीं लगता, ठीक है। और उसके बाद में इसको क्या कर देते हैं, कट कर देता हूँ, सेव चेंजेस पे क्लिक कर देता हूँ। देखिए सेव चेंजेस पे क्लिक करोगे तो ये लॉगिन मांगेगा, कंटिन्यू विथ गूगल कर दो आप एक बार के लिए, और इससे लॉगिन कर लो, ठीक है। एक मिनट का वेट लगेगा, मैं इसको लॉगिन कर लेता हूँ। कुछ भी अपना नाम दे दीजिए, मैं हाई करके ही दे रहा हूँ बस। कंटिन्यू, हाई टेकन है तो मैं चार पांच बार आई ले लेता हूँ। कंटिन्यू, ये भी टेकन है तो मैं इसको वन टू थ्री कर देता हूँ, ठीक है। कंटिन्यू, तो ठीक है, सक्सेसफुली हो चुका। अब इसके अंदर और क्या चीज़ें रही है वो बता देता हूँ मैं आपको। एक्सप्रेशंस बता दिए, क्लोथ्स बता दिए, एडजस्टमेंट के लिए क्या करोगे आप, इसको कितना एडजस्ट करना चाहते हो वो सारी चीज़ें यहाँ पर है, ठीक है। ये साइज़ रीसाइज है इसकी, बहुत बड़ा बन जाएगा, बहुत छोटा बन जाएगा, ठीक है, उस हिसाब से हो जाएगा। अब इसको थोड़ा सा animation देख लेते हैं, ठीक है। जो चीज़ें रह रही थी वो मैंने आपको बता दी है, ठीक है। तो इसको क्या करते हैं, फिर से वापस से मैं बाहर जाता हूँ, डिस्कार्ड चेंजेस पे क्लिक कर देता हूँ, क्योंकि इसकी जो ड्रेस वगैरह है वो पेड है, फ्री नहीं है, ठीक है। उसके बाद में क्या होता है वो देखते हैं। देखिए ये फ्रेम तो अपन ने सीख ली है। अब देखिए जैसे ही मैं बाकी के फ्रेम्स को एक बार डिलीट कर रहा हूँ आपको आगे की चीज़ें बताने के लिए, मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और मैं इसको भी डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। कॉन्वर्सेशन अपन ने सीख ली। अब इसके पार्ट्स को मूवेबल जो अपन करवा रहे थे उनको थोड़ा सा सीख लेते हैं, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे अपन, स्टॉप कर देंगे, ठीक है। प्ले जो हो रहा था उसको स्टॉप कर देंगे, ठीक है। और यहाँ से इसको बाहर ले जाएंगे, इसको अंदर की तरफ भेज देंगे फिर से, और कुछ इस तरह से मैं इसको खड़ा कर देता हूँ फिर से, ठीक है। और इस तरह से फिर से खड़ा कर देते हैं, ओके। और देखिए इस तरह से, ठीक है, एडजस्ट कर दीजिए। एडजस्ट होने के बाद में देखिए यहाँ पर जो फ्रेम जो काम होगा, अब एक फ्रेम वाइज फ्रेम में ये सारा का सारा काम होता है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, नेक्स्ट फ्रेम ले लेता हूँ, इस पर क्लिक करके जो मेरे पास फ्रेम आ जाएंगी उस वाली इस पर क्लिक करेंगे, एरो वाला साइन है नीचे की तरफ, और यहाँ नेक्स्ट फ्रेम पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट फ्रेम में जो animation करवाना है वो आप करवा दीजिए, वो ऑटोमेटिक ही सूट हो जाएगा, ठीक है। जैसे मैं इसको घुटनों के बल बैठा देता हूँ, सॉरी घुटनों के बल नहीं बैठाएंगे इसको, बीच में से इस तरह से करके जो भी है, ठीक है, कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से, जो भी आप जो भी करवाना चाहते हो इसको करवा दीजिए, ठीक है। और इसको और आगे से आप बिठाना चाहते हो तो कुछ इस तरह से बिठा सकते हो, ठीक है। तो मैं भी ऐसे ही बिठा देता हूँ और रिएक्शन आप ऐड कर दीजिए। तो ये सो सारी की सारी चीज़ें वो रिकॉर्ड हो गई है, ठीक है। वो कैसे होती है देखिए, प्ले पर क्लिक करके देखते हैं, ठीक है। ये देखिए ये ये वाली animation रिकॉर्ड हो गई। अब देखिए अभी जो मैं आपको चीज़ समझा रहा था वहाँ पे नहीं समझा पा रहा था, यहाँ पर समझाता हूँ। देखिए इस animation की स्पीड को स्पीड अप करने से क्या होता है, देखिए स्पीड अप किया, ये काम बहुत फास्ट हो जाता है, स्लो किया, देखिए कितना धीरे धीरे ये बैठ रहा है, ओके। ये जो animation आप करोगे वो फ्रेम वाइज फ्रेम ही होंगे, ठीक है। मैं इसको स्टॉप कर देता हूँ। अगर मैं इसी फ्रेम में दूसरा animation करूँगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो आपको नेक्स्ट फ्रेम में लड़की का animation का इस पर, जैसे लड़की के लिए मैं ये प्रपोज करेगा तो लड़की का कैसा रिएक्शन हो सकता है, तो मैं इसका फेस के रिएक्शन को चेंज कर देता हूँ और इसको क्या कर देता हूँ, सॉफ्ट पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, ओके, ठीक है। फिर से प्ले करके देखते हैं, ये प्रपोज करते हैं भाई साहब जी, इसको एक बार रुकते हैं, फ्रेम के animation को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, नॉर्मल कर देता हूँ, ठीक है। ये प्रपोज कर देते हैं और लड़की जी हमारे पास यहाँ पर शौक हो जाती है, देखिए इस तरह से, ठीक है। और इसको मैं हटा देता हूँ तो ये शौक हो गई है। इस तरह से आप सारे के सारे animation करा सकते हो, और भी सारी कई सारी चीज़ें हैं, ऑप्शन है, वो भी आप एक्सप्लोर कर सकते हो एक बार के लिए, और भी बहुत सारे काम यहाँ से आप इनके करवा सकते हो, ठीक है। ये सारी की सारी चीज़ें थी जो मैंने आपको इस वीडियो में बताई है। अगर आप इसको कहीं पर सेट करवाना चाहते हो, दोनों जैसे नदी के किनारे दोनों को बैठा देते हैं फटाफट से, तो मैं क्या कर लेता हूँ, दोनों को एक जगह बैठा देते हैं। इनके पैरों को क्या है, देखिए इससे ये काम जितना भी होगा ना वो प्रैक्टिस का है, ठीक है, ओके। तो इसको क्या करेंगे, ये ऐसे करके ऐसे बैठ जाएंगे दोनों, ठीक है। लड़की को भी बैठा देते हैं। आइए थोड़ा सा पास में आते हैं दीदी, और आपको भी बैठा देता हूँ मैं, ठीक है। सर को ठीक ठाक से कर लो, और आप भी जो है पैरों को थोड़ा ऐसे करके ऐसे बैठ जाओ, ठीक है। दोनों बैठ के बातें कर रहे हैं आराम से, ठीक है, इस तरह से। शॉकिंग फेस को उठा दो यार, अच्छा नहीं लग रहा है, लड़की है प्यारी है, फिर भी ऐसा शॉकिंग फेस। तो मैं इसके फेस पर क्लिक करता हूँ और इसको क्या करता हूँ, हैप्पी फेस कर देता हूँ, ठीक है। दोनों रोमांटिक हो गए हैं, आपके मन में लड्डू फूट रहे हैं। चलो कोर्स पे आ जाओ, ध्यान यहाँ पर लगाना है सीखने में, ये सब बातों में कुछ नहीं रखा है, नहीं रखा तो वैसे बहुत कुछ है पर अभी कुछ नहीं रखा है, ठीक है। तो <laughs> अभी अपन सीखने पे ध्यान देंगे। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। अब आपको फिर से मैं इसके प्लान्स दिखाने जा रहा हूँ कुछ, उनके बारे में थोड़ा सा बात कर। सो गाइज अब आप वीडियो को एक्सपोर्ट बटन पर क्लिक करके एक्सपोर्ट कर सकते हो बहुत ही आसानी से, कोई बड़ी बात नहीं है, आप आसानी से कर लोगे। उसके बाद में इसके प्लान्स की कुछ बात करते हैं तो देखिए वन मंथ का प्लान सिर्फ दो सौ रुपये का पड़ता है, तो कोई कॉस्टली नहीं है और यहाँ से बहुत अच्छी स्टोरी बना सकते हो। थोड़े बहुत पैसे तो आपको खर्च करने पड़ जाते हैं जब आप थोड़ा सा प्रोफेशनल की तरफ जाने की कोशिश करते हो। बाकी जितना उतने से काम चलाइए, अपनी स्टोरी उस तरह से लिखिए। बाकी अपना जो है क्रोमा टून्स तो है ही, उसमें इससे भी ज़्यादा अच्छे ऑप्शन दे रखे हैं। एडिटिंग के लिए काइन मास्टर यूज़ कीजिए। सो गाइस अब तक जो है मैंने आपकी सारी चीज़ें कवर अप कर दी है, जितनी भी चीज़ें हो सकती थी वो सारी चीज़ें मैंने कंप्लीट कर दी है। अब सिर्फ एडिटिंग बची है। फाइनल रिजल्ट्स की बात करेंगे तो सिर्फ एडिटिंग का एक ट्यूटोरियल आएगा जो काफ़ी लंबा जाएगा, लगभग आधे घंटे का वो ट्यूटोरियल होगा। तो वो लास्ट क्लास होगी आपकी, तो नेक्स्ट क्लास हम करेंगे आपकी लास्ट क्लास, ठीक है। सो गाइस इस क्लास के लिए इतना ही। कोर्स से रिलेटेड कोई भी शिकायत या क्यूरी हो तो मिल जाऊंगा मैं आपको हमेशा की तरह इंस्टाग्राम पर भी, वरना थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट और आखिरी क्लास में।